अब अब हेलो एवर्वान हेलो पैरेंज्स लास्ट मेरे एक वीडियो बनाया था विच वाज स्टूदेंट सा रिफ्लेक्शन आफ टीचर्स तो उसमें मुझे कमेंट आया था जिसमें एक पैरेंज्स ने कि सर हम बच्चों के साथ कैसे अच्छे से रह सकते हैं उनके प्राबलम्स सॉल्व कर सकते हैं और बेसिकली मैं कमेंट पड़ी दिता हूं क्या कमेंट है बच्चों जो पैरेंट से उनका थांक्यों अमिट सर एल बी लुकिंग फॉरवर्ड तू फॉर थे सिमिलर जिससे बच्चे को हम अच्छे से गाइड कर सके एज पैरेंस ये पैरेंस पूछना चाते हैं इंस्टेट के बच्चे को हम दरा अधमका के चीज़ें समझाएं तो मुझे जहां तक लगता है इस कमेंट के लिए एक ही सॉल्यूशन है कि आप अपने बच्चे के साथ बैठ कर बातचीत कीजिए जिसको मैं बोलता हूँ effective communication and effective communication is a skill जो बच्चों को एकदम comfort feel कराएगी और वो बच्चे आपके साथ कुछ भी share कर सकते हैं जो बच्चे के दिमाग में चल रहा है तो हम जहां बात करते हैं effective communication की वो है मैं आप से पूछता हूँ कि आप कितनी देर बच् करते हो आप खुछ से पूछे इस बात को तो आपको अंदाजा आजाएगा कि हम कितनी देर बच्चे से बैटके बात करते हैं और अगर आप यह नहीं करते हो तो कहीं न कहीं बच्चा इसलिए आपसे डरता है और चीजें आपसे बताने में उसको हिचकी चाहट होती है और बात करने का मतलब होता है उसका साइड सुनिए आप ऐसा नहीं आप अपना ही बोलते रहे है उसका साइड सुनिए और उसके लिए आप सुलिशन प्रोवाइड किजिए और मुझे पता है as a parents आपको बहुत experience है आप अपने बच्चों को अच्छे से गाइड कर सकते हैं ले अगर आप उसकी बाते सुनेंगे, उसको solution देंगे, तो वो डरेगा नहीं, आपके साथ बहुत ही comfort feel करेगा, और जो आप बोलेंगे, जैसा आप बोलेंगे, वैसा वो बच्चा behave करेगा, वैसा वो बच्चा बनते जाएगा, और definitely मुझे जहां तक लगता है, यह बहुत ही effective च teachers तो जरूरी है, साथ-साथ मैं parents की भी बहुत support required है, तो please support your child by communicating with the child, communicate कीजिए, क्योंकि communication is the key important point for having a good relationship between parents as well as the child, so thank you, अगर आपको और भी चीजों पर कुछ भी videos चाहिए, तो आप मुझे बताइए, तो मैं बना सकता हूं, thank you. झाल